मैं आज आपके लिए बहती ही सावाईohyd कर आई हो जिससे के आपके बाल जो है बहुत-ईथा को पुप्सुरत होंगे ऐस और को बनाना है आपको अपने बाल में अप्लाई करना है और अगर आपके बालों में किसी भी तरीके की समस्य है जैसे कि अगर हम यहाद करते हैं तो बहुत जादा क्या होता है बाल गिरते हैं बहुत लोगों को यह प्रॉब्लम है गुच्छे की गुच्छे बाल जो है निकल कराते हैं या फिर अगर आप कॉम करते हैं अपने बालो में काफी जादा शाइन एड़ हो दो मुहे बालों की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी ना हो और आपके बाल जो है तो आप आज का वीडियो ज़रूर देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूं जिसके इस्तमाल से आपके बालों से जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और इन सर्दियों में जो है आपके बाल बहुत जादा खुबसूरत होने वाले हैं अगर आप इस तेल का इस्तमाल करते हैं तो आपके नए बालाना शुरू हो जाएंगे गंचपन आपका पूरी तरीके से खातम हो है उसको आगे बताने से पहरे मेरी आपसे बस एक छोटी सी रिकिस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सभी यूसफू लगे थोड़ा सभी अच्छा लगे तो लाइक शियर जरू करें तो फ्रेंड्स रेमडिक बनाने के लिए हमें करना क्या है आपको एक पैन लेना पड़ेगा कुछ सद्धियों में जम जाता है इसलिए मैंने आप सड़्ो का तेल लिया है ठीक है कॉंटेटी आप उपर नीचे कर सकते हैं उसके बाद में ले रही है हीना पॉड़र हीना पॉड़र में यह आपके बालों को नरिश करेगा रिप्रेया करेगा आपके डैमे अप्शन में दे दोंगे आप जरूर से जरूर चेक आउट करें और बाहे कर सकते हैं यह तेल जरूर आप बनाएगे यह आपकी बालों को बहुत ही ज्यादा बनाने वाला है अब हमारे क्या है जो आसमेबाल सफेद हो जाते हैं तो उसके लिए हम यहां पर यूज करेंगे अल्क गूदनस का इंडिगो पाउडर जी हाँ फ्रेंड्स यह भी हम यहां पर एक चम्मच लेंगे यह अपकी हेर ग्रोथ को प्रोमोट करता है डेंटर्फ को टीट करता है साथी साथ जो आसमेबाल सफेद हो रहे होते हैं उसके लिए बहुत जादा अच्छा है तो यहां अच्छा रहता है हमारी स्कैल्प के लिए यह हमारे बालो को स्मूच करता है और हमारे स्कैल्प को हेड्रेट रखता है यह भी हम आपर एक चमश लेने वाले हैं ठीक है अब उसके बाद हम अपने बालो में लगा बालो के लिए लेंगे बीरियूट पाउडर जी हां जुकंदर का जो की अलब गुटनेस का ही है अगर हम इसकी बात करें तो यह आपके नरिश करता है फॉलिकल्स को साथ में जो आपके हैर लॉस हो रहा होते हैं उसको भी रोकता है ठीक है तो इसलिए हम आपर यह एक चमच आपर बीरियूट पाउडर ले रहे हैं जो की सारे अलब कुटनेस के ही मैं यह आपर यूज कर रहे हूं प्रोडक्ट उसके बाद हम आपके करी लीफ्स ले रहे हैं करी लीफ्स का पाइदे तो आप सभी को पता है बताने की सब्स शालब करते हैं यह तो यह भी हम यहाप पर एक चमच देना उसके बाद हम ले देना आप रतन जोत मावडर जो है बहुत अच्छा होता है हमारे बालोंinya ऐसे दमें आदी साथ इयर नेच्टरू गलर रखता है कि बालों को हृट इनाधर रखता है आ पहलों है तो यहां पर भी हम जो है एक चम्मच ही ले रहे हैं उसके बाद हम यहां पर यूज करेंगे विल्ट अरिमरीक जो की है अल्ब गुटनेस का ही हम यहां पर हल्दी इसलिए ले रहे हैं क्योंकि फ्रेंड्स यह जो है डेंड्रफ को टिट करता है तो आप यहां पर इस चीज करेंगे तो आपको अधे चमच लेना है जादा यूज करना है तो हमने यहां पर यह सारी चीजे ले ली है उसको अब अच्छे से हमें जो हैं मिक्स करना है मिक्सिंग बहुत ज़ाद जरूरी है यह समझ लिए अगर आप इस तेल को लगाते हैं तो आपको कोई और तेल लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पढ़ने वाली है जी हां फ्रेंज क्या हमने इसमें ऐसी इंग्रीडियन को एड किया है जोकि हमारे बालों के लिए बहुत ज़ादा मदद करते हैं एक बालो के लिए टेल को खतम करेंगे अज समयवाद सफ्य दोरें उसको ट्रीट करेंगे तो जब हमें एक तिल में ती साही चीज़ें मिल लई हैं तो फिर हम क्यों ने इस तिल को बनाएं और यूज करें आपको यह हलके हलके ही गरम करना है लो फ्लेम पे ही बनाना है क्योंकि अगर आप तेज कर देंगे तो इसके पाउडर सारे जल जाएंगे इसके जो गुण है वह आपके ऑउडर में नहीं आ पाएंगे तो दीरे दीरे पकाया ऐसे वाइल आने दें और आपको पता कैसे चलेगा यह तेल बन गया है क्योंकि तेल अलब हो जाएगा और जो पाउडर है वो नीचे बैट जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि आपका तेल बनकर तयार हो गय में ही दिखने लगेगा जी है अगर आप इसको कंट्यूनिव करते हैं अगर बीक में दो या तीन पार इस तेल के इस्तिमार करते हैं तो रिजल्ट जो है आपको कमाल की मिलेंगे इसको पांसे साथ मिनेट पकाए फिर ठंडा होने के लिए एक दें पिर आप छन्नी की से नहीं चानने तो आप मकमल के कपड़े से भी चान सकते हैं क्योंकि जो पूरा रह जाएगा और आपको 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 पूरे स्कैल्प में लगाना है और सबसे पहली बात आपको यह ओवर नाइट रखना है ठीक है दो से तीन घंटे अगर आपके बात बिल्कुल भी टा जो कि हमारे बालों को बहुत जादा अच्छा बनाएंगे बॉल्यूमेट करेंगे अपके बालों को हेल्दी बनाएंगे शाइनी बनाएंगे तो थोड़ा सा टाइम दीचे ताकि आपके बालों को पूरी तरीकी से फोशन मिले ठीक है तो ओवर नाइट रखें और इस रेम बनानी होती है तो जादा आप प्रोड़क्ट यूज किया अकर आपके पास नहीं है पाय करना चाते हैं तो लिंक में आपको दिंचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइट करा दूंगे आप महां जाएं और आप खरीद सकते हैं तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको इस वीडियो से रिलेटिट कुछ पुछना है तो आप मुझे कमेंट जरूर करें मैं उसका रिपलाई जरूर करूंगे